Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir Unlimited Study Zone and this is Yuvraj batch. Yuvraj batch की क्लासेस चल रही हैं और टॉपिक चल रहा है टेंस। ओके, और टेंस में ये लेक्चर नंबर फोर यानी कि पार्ट नंबर फोर हम कंटिन्यू करने जा रहे हैं। और इसके पहले हमने Present tense में आपको दो कैटेगरीज पढ़ा दी हैं। Present tense में हमने आपको पढ़ाया था present indefinite. Present tense में हमने क्या पढ़ाया था आपको? Present इंडेफिनिट, जिसमें सिंपल टाइप के टेंस बनते थे, उनके हमने चारों केस करा दिए थे। आ, मतलब कि <clears throat> कौन से होते हैं? इंडेफिनिट वाले होते हैं, ओके, और दूसरा होता है निगेटिव और तीसरा होता है इंट्रोगेटिव। ओके, सबसे पहले जो होते हैं सिंपल, उनको हम बोलते हैं अफर्मेटिव। क्या बोलते हैं? अफर्मेटिव। अफर्मेटिव, निगेटिव और इंट्रोगेटिव। देन उसके बाद मैंने आपको कंटिन्यूअस पढ़ाया, कंटिन्यूअस के भी तीनों केसेस हो चुके हैं। ओके, अब देखते हैं आज हम पढ़ने वाले हैं Present Perfect। <clears throat> तो पहला जो केस हमने पढ़ा था जिसमें हमने Present इंडेफिनिट पढ़ा था, उसकी पहचान क्या थी? लास्ट में ता है, ती है, ते है। ओके, खाता है, खाती है, खाते हैं, मतलब वहां पर आदत की बात होती थी। किसकी बात होती थी? आदत की। फिर उसके बाद आपका कंटिन्यूअस आया जिसमें रहा है, रही है, रहे है, मतलब जो कुछ काम चल रहा था। अब बात कर रहे हैं Present Perfect की। Present Perfect कब लगता है? ऐसा कोई काम जो कि अभी अभी हुआ है, अभी अभी हुआ है। परफेक्ट मतलब कि क्या? पूरा हुआ। परफेक्ट मतलब पूरा हुआ, और Present मतलब अभी अभी में पूरा हुआ है, है ना। जैसे मैं कहूं युवराज क्या कर रहा है, तो मैंने कहा युवराज खाना खा लिया है, खा लिया है। खा लिया मतलब वो तुरंत खा के रेडी है और कुछ और करने को तैयार है, कुछ और करने को तैयार है। या इसी की जगह मैं बोलूं कि युवराज खाना खा चुका है, खा चुका है, तो इसका मीनिंग आप क्या लगा रहे हो कि युवराज खाना खा चुका है, अभी अभी खाया है और कुछ और करने को तैयार है, कुछ और करने को तैयार है। समझ गए ना? जैसे मैं क्वेश्चन भी पूछता हूं, युवराज क्या तुम खाना खा चुके हो, तो खा चुके हो का मतलब ये नहीं कि मैं एक साल पहले के लिए पूछ रहा हूं। खा चुके हो मतलब अभी अभी के लिए पूछ रहा हूं कि आज का तुमने दिन का खाना खा लिया कि नहीं खाया, और इसलिए मैं तुम्हें पढ़ाने के लिए बैठा हूं। पूछता हूं ना मैं <clears throat> कि युवराज तुम खाना खा चुके हो कि नहीं खाए हो, है ना, खा चुके हो या खा लिए हो, है ना। तो वर्ड समझिए, खा चुका है, चुकी है, चुके हैं, या लिया है, ली है, लिए हैं, दिया है, दी है, की है, ऐसे वर्ड अगर आते हैं, है ना, जो तुरंत तुरंत अभी अभी पूरे हुए हैं, अभी अभी पूरे हुए हैं का इंडिकेशन करते हैं, का बोध कराते हैं, तो समझ जाओ भाई साहब कि ये परफेक्ट की बात है। किसकी बात है?
Perfect.
परफेक्ट की बात है। अब आइए देखते हैं कि इसका रूल क्या है। तो रूल में हम सबसे पहले पढ़े थे अफर्मेटिव। अफर्मेटिव मतलब सकारात्मक, जिसमें कोई ना नुकुर ना हो, कोई क्वेश्चन ना हो। अफर्मेटिव का रूल क्या है, इस रूल को बहुत अच्छे से समझ लो। सबसे पहले इसमें यूज होता है सब्जेक्ट। क्या यूज होता है?
Subject.
सब्जेक्ट के बाद इसमें हैज या हैव यूज करोगे, हैज या हैव।
ओके, हैज या हैव यूज करोगे, ठीक है ना। और उसके बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म और फिर ऑब्जेक्ट। बहुत ही सिंपल है ये रूल, आप अच्छे से देख लो, इसको समझ लो। ओके, देखो क्या क्या रूल है इसमें। <clears throat> अफर्मेटिव में आपने क्या रूल लगाना है, चलिए एक बार मैं यहाँ लिख करके भी बता देता हूँ आपको कि अफर्मेटिव में आपको जो है कौन सा रूल यूज करना है। ओके, सबसे पहले आपके पास आएगा सब्जेक्ट। क्या आएगा?
Subject.
सब्जेक्ट जो भी होगा, Ram, Shyam, Sita, Geeta, he, she, it, I, we, you, they. फिर उसके बाद आपको लगाना है हैज ऑब्लिक हैव, ठीक है ना। अच्छा, अब ये बताऊं मैं आपको हैज या हैव कहाँ लगेगा। जो थर्ड पर्सन सिंगुलर है, थर्ड पर्सन सिंगुलर है, उनके साथ लगता है हैज, उनके साथ लगता है हैज। मतलब कौन है third person singular? He, she, it, okay, इनके साथ हैज लगता है, है ना। और बाकी के साथ क्या लगेगा? हैव लगेगा। बाकी के साथ क्या लगेगा? हैव लगेगा। फिर क्या लगनी है? वर्ब की थर्ड फॉर्म। क्या लगनी है? वर्ब की थर्ड फॉर्म। याद रखना परफेक्ट में वर्ब की थर्ड फॉर्म, और लास्ट में आएगा ऑब्जेक्ट, लास्ट में आएगा ऑब्जेक्ट। चलो एक स्टार्ट करते हैं, एक से देखते हैं। जैसे मैं पहला लेता हूं, राम खाना खा चुका है, ओके, या युवराज खाना खा चुका है। ओके, युवराज खाना खा लिया है या चुका है, दोनों एक ही चीज है। ओके, तुरंत तुरंत की बात हो रही है, तो चलिए स्टार्ट कहाँ से होगा? युवराज से। ओके, युवराज, बताइए युवराज क्या सिंगुलर है? सिंगुलर के साथ क्या आता है? क्या हैज, युवराज के साथ हैज आएगा। ओके, खाना, खाना, तो वर्ब क्या है? खा। वर्ब क्या है? खाना। ओके, खाने को क्या बोलते हैं? ईट। क्या बोलते हैं? ईट। ईट का सेकेंड फॉर्म क्या होता है? एट। और थर्ड फॉर्म क्या होती है? ईटन। क्या होती है? ईटन। तो यहाँ पर क्या आएगा? E A T E N, eaten. Okay, और किसको? ऑब्जेक्ट क्या है? खाना। किस चीज को खा रहा? खाने को। तो ईटन फूड। क्या आएगा? ईटन फूड। आई बात समझ में ना? Yuvraj has eaten food, Yuvraj has eaten food. चलिए अब देखते हैं आप लोग कितने सही जवाब देते हैं, है ना। चलिए पहला पहला सवाल है, मैं काम कर चुका हूं।
I have completed the work.
Yes, I have completed the work या I have done the work. Okay, मैं काम कर चुका हूं। हालांकि इसमें I have done the work, I have, देखिए काम पूरा नहीं, कंप्लीटेड नहीं आएगा यहाँ पर। एक्चुअली काम पूरा अगर होता तो वर्ड कंप्लीटेड आता। क्या था वर्ड? कंप्लीटेड। यहाँ पर जो वर्ब है वो कर चुका हूं। करने को बोलते हैं इंग्लिश में डू। क्या बोलते हैं? डू। ओके, डू की सेकेंड फॉर्म होती है डिड और थर्ड फॉर्म होती है डन। क्या होती है? डन। तो इसका होगा I have done the work, I have done the work. Correct answer इसका होगा I have done the work. हमने तुम्हें देख लिया है। हमने तो, अब देखो लास्ट में क्या देख लिया, लिया है मतलब अभी अभी की बात है। जैसे पुलिस कहती है खबरदार चोरों, हमने तुम्हें देख लिया है, मतलब हमने तुम्हें कब देखा? अभी अभी, है ना। तो कौन सा ये परफेक्ट है? कौन सा ये परफेक्ट है? बताइए क्या होगा। हमने क्या आएगा? वी। क्या आएगा? वी हैव, वी हैव। फिर सीन, सीन यू, बिल्कुल सही, वी हैव सीन यू। मैंने उसे एक किताब दी है, मैंने उसे एक किताब दी है।
आई हैज नहीं आएगा बेटा, आई जो है फर्स्ट पर्सन है और फर्स्ट पर्सन के साथ हैव लगता है। याद करिए मैंने आपको बताया था केवल थर्ड पर्सन के साथ आपको हैज लगाना है। ओके, ही शी इट और नाम के साथ, ही शी इट और किसके साथ? नाम के साथ। आई कौन सा है? फर्स्ट पर्सन, याद है आपको? आई और वी कौन से पर्सन होते हैं?
First
फर्स्ट पर्सन, तो इनके साथ क्या लगता है? हैव लगता है। क्या लगता है?
have.
हैव। तो बताइए क्या होगा? I have
I have.
given, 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 मैंने उसे एक किताब दी है। I have given,
I have given a book to him.
I नहीं, अ बुक टू हिम नहीं लगता, given him a book, given him a book, ठीक है ना। उस लड़की ने स्कूटी खरीदी है, उस लड़की मतलब दैट गर्ल, तो क्या आएगा? हैज आएगा। That girl has
That girl has buy.
bought आएगा बेटा, या तो बॉट आएगा खरीदने को, bought, buy, bought, bought, bought a scooty या purchased a scooty, purchased a scooty. चलिए, वह यहाँ आ चुका है।
He has came
देखिए थर्ड फॉर्म बताया ना, come came come, third form क्या होती है? कम ही होती, क्या होती है? कम, है ना। He has come here, he has come here, but ये थर्ड फॉर्म वाला कम है, कम है।
here.
तुम उससे मिल चुके हो,
You have
यू हैव, मीट की फॉर्म क्या होती है? मैट, क्या होती है?
met.
Meet, met, met. You have met him, you have met him. वे उसके साथ गांव चले गए, वे यानी दे, तो दे के साथ क्या आएगा?
They
हैव, दे के साथ have.
have.
They have,
They have go gone village with him.
they have gone, gone to village with him, gone to village with him. Okay, किसी जगह के लिए टू लगता है, जाने के लिए क्या लगता है? टू लगता है। मैं इस कंपनी में जॉब कर चुका हूं, चुका हूं मतलब तुरंत तुरंत की बात है, मैं इस कंपनी में जॉब कर चुका हूं।
I had
आई हैव, आई के साथ हैव आता है, आई हैव, हाँ, done a job in this company, done a job in this company, yes, कर चुका मतलब डन, कर चुका मतलब डन, करना मतलब डू, करा था मतलब डिड, ओके, और कर चुका मतलब क्या?
uh, had I have done a job in this done.
Done, do did done, do की फॉर्म होती डू डिड डन। चलिए अब आते हैं निगेटिव पे। अब क्या आते हैं निगेटिव पे?
Again.
सीधी बात की जाए तो क्या होगा? हैज या हैव के बाद नॉट लग जाएगा, हैज या हैव के बाद नॉट।
No.
बाकी सारा का सारा रूल वैसे ही है, वर्ब की थर्ड फॉर्म है, ऑब्जेक्ट है, केवल हैज या हैव के बाद क्या लगाना है?
No.
नॉट, ठीक है ना। यहाँ कोई नहीं आया, यहाँ कोई नहीं आया, तो कोई नहीं यहाँ पे क्या है? सब्जेक्ट है, तो कोई नहीं से स्टार्ट होगा। No one has come here, no one has come here.
Here.
चलिए सेकंड, मास्टर जी ने पाठ नहीं पढ़ाया।
Master ji do not.
द टीचर, डू कहाँ आएगा भाई साहब, पाठ नहीं पढ़ाया है। The teacher has not, the teacher has not taught the lesson, taught the lesson. Arnavi ने पैसे नहीं लिए।
Has not the money, बिल्कुल सही, Arnavi has not taken the money. उसने मेरी कई बार मदद नहीं की है, उसने मेरी कई बार मदद नहीं की है। यस बोलिए।
He has
He has not helped me Very good, many times, बिल्कुल सही, he has not helped me many times.
helped many times.
पिताजी ऑफिस से नहीं आए हैं। पिताजी, अब देखिए वर्ड को पहचानिए, देखिए आप कभी भी हिंदी में देखें तो पिताजी ऑफिस से नहीं आए हैं, तो सोचिए तुरंत की बात है कि बहुत पहले की बात है?
पहले की बात है।
नहीं, बिल्कुल गलत, बहुत पहले की बात नहीं है, ये तुरंत की बात है। नहीं आए हैं, जैसे मैं बोलूँगा आपसे, कोई बोले क्यों बोले पापा आ गए हैं, तो आप बोलोगे नहीं पापा अभी तक नहीं आए हैं, बोलो बोलेंगे कि नहीं बोलेंगे? तो क्या ये एक साल पहले के लिए कि तुरंत के लिए है?
तुरंत।
तुरंत के लिए है, तो मतलब परफेक्ट लगेगा। क्या लगेगा?
Perfect.
परफेक्ट। भाई आपको पहचानना भी तो आना चाहिए ना कि प्रेजेंट परफेक्ट लगेगा कि नहीं लगेगा। तो जो तुरंत काम कंप्लीट होने वाला है, है ना, कंप्लीट हो चुका है, उसके लिए लगता है। तो पिताजी ऑफिस से नहीं आए हैं, बताइए क्या होगा? फादर डू नहीं, हैज आएगा बेटा, नॉट केम नहीं, come, come came come from office, बिल्कुल सही, father has not come from the office.
Father do has not came come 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 from the
Okay, अब आते हैं इंट्रोगेटिव, तो रूल वही है, हैज या हैव के पहले क्या आ जाएगी? डब्ल्यू एच फैमिली, क्या आ जाएगी? डब्ल्यू एच, फिर आएगा क्या?
family.
सब्जेक्ट, है ना, फिर आएगा क्या? वर्ब की थर्ड फॉर्म, और फिर क्या आएगा? ऑब्जेक्ट, है ना। तो डब्ल्यू एच फैमिली अगर नहीं है तो कहाँ से शुरू होगा? हैज हैव से। कहाँ शुरू होगा? हैज हैव से। और अगर डब्ल्यू एच फैमिली है तो डब्ल्यू एच फैमिली लगा दो। क्या तुमने नया मोबाइल खरीद लिया है? तो देखिए क्या शुरू में आ गया है, है ना, तो मतलब कहाँ शुरू होगा ये? हैज या हैव से। तो देखिए तुम है, तुम मतलब क्या आएगा? हैव। तुम मतलब क्या आएगा? हैव। तो पहला वर्ड होगा हैव, हैव के बाद सब्जेक्ट, सब्जेक्ट क्या है? You.
You have you
Have you, verb का third form bought, bought, B O U G H T, have you bought a new mobile, have you bought a new mobile.
a new mobile mobile
आ गया ना समझ में, बहुत ही सिंपल है ना। चलो, क्या तुमने वह कार बेच दी है? बहुत सिंपल है, क्या से शुरू हो रहा मतलब हैव, है ना, हैव, फिर क्या आएगा? यू, का थर्ड फॉर्म क्या होगा?
you
Sold, sold the car, have you sold the car. चलिए बताइए वे दोनों कहाँ गए थे? अब कहाँ से शुरू हो रहा है, तो कहाँ पे आ गया?
where
वेयर, हाँ वेयर हैव, दो वे दोनों, वे दोनों मतलब दो लोग हैं, दो मतलब plural, where have they, they, Where they, where have they both, दोनों बोल रहा है, दोनों के लिए क्या लगता है?
where have they gone?
बोथ, क्या लगता है?
Both
Both, where have they both gone. चलो, क्या वह गांव चला गया है? क्या से शुरू हो रहा है, मतलब क्या होगा? वह गांव, ही हैज, हैज से शुरू होगा। हाँ बोलो, हैज, हैज के बाद he to village, has he gone to village.
has has he gone to village?
चलिए अगला, पित, क्या पिताजी डिनर कर लिए हैं? क्या पिताजी डिनर कर लिए हैं? बताइए किस, हैज father
Has father The dinner.
Very good. Has father taken the dinner या हैज फादर टेकन डिनर, दोनों बढ़िया हैं। हाँ अगला, तुम कहाँ से आए हो, कहाँ आ रहा है, मतलब क्या आएगा, है ना, from where.
From.
Very good, from where.
From where? From where
हाँ फ्रॉम वेयर आ गया है। अब बताइए तुम के लिए क्या लगता है, हैज या हैव? तुम के लिए क्या लगेगा?
has
हैज नहीं लग सकता तुम के लिए। तुम कौन सा पर्सन है, सेकंड पर्सन है, है ना। मैं फर्स्ट पर्सन जिससे बात होती है वो सेकंड पर्सन, तो तुम सेकंड पर्सन है तो क्या लगेगा, हैव। क्या लगेगा, have.
have
From where, from where have you, from where have you, तुमको क्या बोलते हैं, यू बोलते हैं।
you
फ्रॉम वेयर हैव यू आए, आए मतलब come, came, come, come came come, from where have you come. चलिए, उसने एमबीए किस कॉलेज से किया है, उसने एमबीए किस कॉलेज, किस कॉलेज को क्या बोलेंगे english में, from which college, from which college.
from which college
उसने को क्या बोलेंगे, ही, क्या बोलेंगे, he. From which college has he completed an MBA, N M, हाँ एन एमबीए क्यों आएगा, जब आप एमबीए बोलते हो तो हिंदी में क्या आता है, वॉवेल आता है कि कॉन्सोनेंट आता है, वॉवेल आता है।
N I B
बोल के देखो एमबीए, वॉवेल आता है ना, और आपको पता है जहां पर बोलने में वॉवेल आता है वहां पर क्या लगता है, एन लगता है। क्या लगता है, एन। जैसे आपने पढ़ा होगा एन आवर, एन आवर, अब बोलने में आवर आता मगर लग रहा हावर, है ना, तो बट बोलने में एन आ, अ की मात्रा, तो क्या लगेगा, एन लगेगा। समझ में आ गया ना। चलिए, तो तुसने एमबीए किस कॉलेज से किया, from which college has he completed an MBA. अगला, कि वह यह ड्रेस किस दुकान से खरीदा है, वह यह ड्रेस किस दु-, तो सबसे पहले किस दुकान, किस दुकान, क्या आएगा, from which shop, from which, फिर उसके बाद वह, वह के लिए क्या लगेगा, has he, has he, has he.
shop
देखो आपका मन बार बार करेगा कि आप ही हैज लिख दो, क्या लिख दो, ही हैज, बट याद रखना पहले हैज आता बाद में ही आता है। खरीदा है, brought this, bought this dress, bought this dress, complete हो गया ये।
the
अगला देखते हैं निगेटिव इंट्रोगेटिव, निगेटिव इंट्रोगेटिव तो आपको पता है कि डब्ल्यू एच फैमिली पहले आती है, है ना, फिर उसके बाद हैज हैव आता है, फिर सब्जेक्ट आता है, फिर क्या लग जाता है, नॉट लग जाता है।
interrogative
क्या लग जाता है, नॉट लग जाता है, और वर्ब की थर्ड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट, वही रूल है बिल्कुल पुराना वाला।
not
हाँ, क्या इस घर में कोई नहीं आया है, क्या इस घर में कोई नहीं है, तो क्या देखिए पहला है, क्या इस घर में कोई नहीं आया, ये घर क्या सिंगुलर है, एक वचन है, तो स्टार्ट कहां से होगा, हैज, है ना, कोई नहीं, इसका बन गया क्या, हैज नो वन, कोई नहीं मतलब नो वन, हैज मतलब नो वन, है ना, कोई नहीं मतलब no one, has no one क्या आएगा इसके बाद, verb come, has no one, has no one come in this house, in this house या इन दिस होम, है ना।
S has anyone in this home?
तुमने कठिन परिश्रम क्यों नहीं किया, देखो क्यों से स्टार्ट हो रहा है, क्यों को क्या बोलते हैं, वाई, तो वाई आएगा, वाई के बाद वर्ब आती है, वर्ब क्या है, हैव, है ना, वर्ब क्या आती है?
Why? Have
Have. Why have, have के बाद क्या आएगा? Subject you. Why have you not, why have you not, क्या आएगा?
not
कठिन परिश्रम, वर्कड हार्ड, वर्कड हार्ड। चलिए अगला, किसने दुकान से किताबें नहीं खरीदी हैं? किसने दुकान से किताबें नहीं खरीदी हैं?
have
बताइए किसने, मतलब क्या आएगा? वू, हाँ, who has not brought, bought, bought the book from the shop, बिल्कुल सही है।
who has not bought book the from the shop.
Who has not bought the books from the shop. पिताजी इस बारे में किससे बात नहीं किए हैं? पिताजी इस बारे में किससे, ये देखिए है ना, विससे मतलब टू हुम, किससे मतलब to, To whom, to whom के बाद क्या आएगा बताइए?
To who?
टू हुम के बाद क्या आएगा? पिताजी की बात हो रही मतलब हैज, फादर नहीं, पहले हैज आएगा।
Father.
To whom has, to whom has father, है ना, not talked about it, talked about it, इसके बारे में मतलब टॉक्ड अबाउट इट।
It.
चलो अगला, वह इनमें से कौन सी कार नहीं चलाया है? वह इनमें से कौन सी कार नहीं चलाया है? तो सबसे पहले क्या आएगा? कौन, है ना, कौन के लिए क्या यूज होगा? विच, है ना, है ना।
Which
विच के बाद क्या आता है? देखो रूल क्या होता है, विच के बाद आता है आपका, है ना, विच के बाद आता है आपका सब्जेक्ट। विच के बाद क्या आता है?
subject
एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, विच के बाद सब्जेक्ट नहीं आता है, है ना, सुनना समझना पड़ेगा सोलह। वह इनमें से कौन सी कार नहीं चलाया है? देखिए तो यहां पर क्या है, कौन सी कार, है ना, इनमें से कौन सी कार, ये पूरा का पूरा एक, अ, डब्ल्यू एच वर्ड बन रहा है, इनमें से कौन सी कार, इनमें से कौन सी कार, तो क्या बनेगा इसके लिए?
car.
Which car of these, which car of these.
The
Okay, अब देखिए विच कार ऑफ दीज, तो दीज क्या होता है, दीज है ना, विच कार ऑफ दीज, फिर इसके बाद क्या है, वह, वह क्या है ये, वह, तो वह के लिए क्या लगेगा?
where
हैज, क्या लगेगा?
has
Has. Which car of these has he not driven, he not driven, ठीक है ना, which car of these has he not driven. चलो अगला देखिए, क्या तुमने इस कॉलेज से परीक्षा पास नहीं की है? क्या तुमने इस कॉलेज से परीक्षा पास नहीं की है? तो देखिए तुमने की बात आ रही है, मतलब सिंपल हैव से स्टार्ट होगा। किससे स्टार्ट होगा?
have
हैव से। तो have you not passed the examination, passed the examination from this college, have you not pass the examination from this college. क्या वे अपना होमवर्क पूरा नहीं किए हैं? क्या वे अपना होमवर्क पूरा नहीं किए हैं?
have they do not completed their homework?
Very good, have they do not completed their homework. अब ठीक है, अब देखिए अगला इसके बाद आएगा सिंस और फॉर का प्रयोग। किसका प्रयोग होगा? सिंस का और फॉर का, क्योंकि जब आप सिंस और फॉर का प्रयोग सीख लेंगे तब मैं आपको अगला टाइप का टेंस सिखाऊंगा, और अगला जो टेंस रहेगा वो रहेगा प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस। क्या रहेगा? Present perfect Continuous, present perfect continuous.
Continuous.
Okay, जैसे सिंस का यूज कब होता है? निश्चित समय के लिए। किसके लिए? निश्चित समय के लिए। जैसे मैं कहूंगा युवराज सात बजे से क्रिकेट खेल रहा है, बोलो यस और नो, तो ये समय निश्चित है कि नहीं है? और अगर मैं कहूं फॉर का प्रयोग, और अगर मैं कहूं युवराज दो घंटे से, कितने घंटे से?
दो घंटे।
दो घंटे से क्रिकेट खेल रहा है, तो बताओ क्या इसमें टाइम समझ में आ रहा है कि कितने बजे से खेलना शुरू किया है? नहीं। ऊपर में तो समझ में आ रहा है कि सात बजे से शुरू किया खेलना, मगर इसमें यह पता नहीं चल रहा कितने बजे से खेलना शुरू किया है। बोलो हाँ या ना?
हाँ।
मतलब इसमें टाइम ड्यूरेशन जो है, ड्यूरेशन दिया जा रहा है मगर एग्जैक्ट टाइम नहीं। तो बच्चों जब आपको एग्जैक्ट टाइम दिया हो तो आप क्या लगाएंगे? सिंस। और जब आपको एग्जैक्ट टाइम ना दिया हो, उसका लंबाई दी हो टाइम की, तो आप क्या लगाएंगे? फॉर। तो चलिए अगली क्लास में हम सिंस और फॉर के प्रयोग को क्लियर करेंगे। आज के लिए क्लास को यहीं पर एंड करते हैं। Thank you so much for being with Unlimited Study Zone and Yuvraj batch. नमस्कार।